फल की दुकाने बंदोने पर विक्रेता ने बंदरों को डलवाय फल कोरोना मुहमारी के चलते गोवर्दन कजबे में प्रशाशन ने सकती बरते हुए दुकानों को 11 बजे तक खोलने के लिए पर्मीशन दे रखी है जिसके चलते गोवर्दन कजबे के एक फल विक्रेता ने फलो की विक्री न होने के कारण फलो को परिक्रमा मार्ग में बंदरों के लिए डलवा दिया दुकानदार का कहना था कि दुकानों को केवल 11 बजे तक ही खोलने की पर्मीशन दे रखी है 11 बजे के बाद पुलिस वाले आकर दुकानों को बंद करा जाते हैं जिसके चलते उनका माल भीक नहीं पाता अब ऐसे में अगर फलो को वे वज़ा दुकान में रखे रहेंगे तो वे खराब हो जाएंगे इसे अच्छा है कि वे उनको परिकर्मा में बंद्रों को ही डलवा दिया जाए किसी का तो पेट भरेगा सोचने वाली बात यह है कि एक और कजबे में बिना जरुवत के सामान की दुकाने खुली हुई है वहीं दूसरी और जो फल बिमारी में भी मरीजों को खाने के लिए डॉक्टर सला देते हैं उन फलों की दुकानों को भी नहीं खुलने दिया जा रहा है प्रशाशन को बाजारों में अपनी टीम भेज का बेवनियादी चीजों की दुकानों को बंद कराना चाहिए जबकि दैनी को पयोगा की दुकानों को खुलने की अनुमती पर्दान करनी चाहिए जिससे की कोरोनाम हमारी से लड़ने में लोग अपने आपको शारीरिक रूप से सक्षम बना सकें जिससे के लिए नुक्तान हो रहा है इसके तो बंद रखाएंगे लफट बढ़ जाएगा फल फ्रूट और देने को प्योग की चीजों के लिए तो गवर्मेंट ने बोल रखाए कि यह दुखाने खुलेंगी और सावान बिक्री हो क्या करें खोलने देरे हो क्या रहे बंद क इस वहे से आप इनको बंदरों को टलबागें तो क्या चाहते है प्रसासन के अच्छान हो रहा है उसकी वर्पाई हो जाए कैसे लिए अल्ला दुखानों को खुलने दिया जाए है